Hello everyone, welcome back to my channel friend. कैसे हैं आप सब? सो guys, आप लोगों के इतने सारे कमेंट थे कि दीदी हम smoothing के बाद कौन सा शैम्पू यूज़ करें, हमें कौन सा शैम्पू यूज़ करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। बहुत सारे कमेंट थे, तो मैंने सोचा क्यों नहीं इसके ऊपर एक वीडियो बना दूँ। गाइज, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना अगर आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं और smoothing के बाद हम क्या करें क्या ना करें उसको लेकर के, ठीक है। तो अभी आप जो product देख रहे हैं ना, ये है लोरियल एक्सटेंशो के product. और मैं एक चीज़ बता दूं, जब भी आपने कहीं भी smoothing कराई है या फिर करने का सोच रहे हैं या फिर आपने किसी को की है, तो आपने जिस भी ब्रांड का smoothing किया है, आपको सेम ब्रांड के आपको कंडीशनर, मास्क और जो सीरम और शैम्पू आते हैं, आपको उसी कंपनी का यूज़ करना है। फ़िलहाल मैं आपको लॉरियल एक्सटेंशो का दिखा रही हूँ, ठीक है। अगर आपने लॉरियल की एक्सटेंशो smoothing कराई है तो आपको ये वाले product यूज़ करने पड़ेंगे। आप देख लीजिए ध्यान से ये। और हाँ, सीरम आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। सीरम मुझे मैट्रिक्स का ज़्यादा बेस्ट लगता है, सॉरी स्ट्रिक्स का ज़्यादा बेस्ट लगता है। तो ये है लॉरियल एक्सटेंशो केयर का शैम्पू, स्पेशली केराटिन और smoothing वाले हेयर के लिए है। और ठीक है, आप देख लीजिए ये तीनों चीज़ें आपको यूज़ करनी पड़ती है। काफ़ी लोग ये बोलते हैं कि हम क्या यूज़ करें क्या नहीं यूज़ करें, तो गाइज़ आपको ये तीनों चीज़ें तो ज़रूर ही यूज़ करनी है। आपको शैम्पू यूज़ करना है। आ, ये शैम्पू है, आप देख लीजिए, anti breakage, anti dryness, straightening है, यानी कि आपके बालों में ब्रेकेज हो गए हैं, आपके बाल ड्राई हैं, ठीक है, उसके लिए है स्पेशली, और स्ट्रेटनिंग बालों के लिए है। आपके बालों को बहुत लंबे टाइम तक स्ट्रेट करता है शैम्पू। कुछ लोग smoothing करा लेते हैं और कोई भी शैम्पू यूज़ करते हैं, फिर बोलते हैं कि रिज़ल्ट नहीं आया, हमारी smoothing जल्दी से ख़राब हो गई थी, या फिर हमारे बाल ऐसे हो गए थे वैसे हो गए थे। तो आप यही गलती करते हैं कि आप सेम product आप नहीं परचेज़ करते हैं, थोड़े से खर्चे के लिए आप पीछे हट जाते हैं, फिर आपके बाल ख़राब हो जाते हैं और फिर आप ब्लेम करते हैं कि हमारे उसने ऐसे कर दिया वैसा कर दिया। तो गाइज़ आपको खुद भी थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा, आपको बेस्ट, आपको वही product यूज़ करने पड़ेंगे जो पार्लर वाले रिकमेंड करते हैं, ठीक है। तो हमने किसी की smoothing करी थी लोरियल एक्सटेंशन की, तो वही हमने ये product उनको दिए थे, ठीक है। तो हमने उसको यूज़ करना भी बताया था कि किस तरीके से यूज़ करना है, कब कब करना है। तो अभी मैं आपको वीडियो में भी यही चीज़ दिखा रही हूँ, देख लीजिए। ये 250 फिफ्टी एम एल की पूरी बॉटल है और आई थिंक ये 550, साढ़े पाँच सौ के अराउंड आपको मिल जाएगी एंड बहुत टाइम तक चलता है ये शैम्पू, ठीक है। और ये है मास्क। गाइज़ आपने अगर smoothing कराई है, आपको मास्क लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा। आप हर वॉश में मास्क लगाइए अगर आपको अच्छे बाल चाहिए, ठीक है। आप जब जब भी वॉश कर रहे हैं, आप हफ्ते में दो बार कर रहे हैं, तीन बार कर रहे हैं, तो हर वॉश में आप मास्क लगाइए। आप स्पेशली बालों की नीचे वाली लेंथ पे तो ज़रूर ही लगाइए, ठीक है। उससे आपके बाल सॉफ्ट रहेंगे, स्ट्रेट रहेंगे एंड बिल्कुल भी ड्राइनेस आपके बालों में नहीं आएगी, ठीक है। तो केयर आपके हाथों में है, आपको करनी है। आप देख लीजिए ये है सिक्स एटी फाइव का और वन नाइन्टी सिक्स ग्राम है। ये भी ठीक ठाक क्वांटिटी में आता है ठीक ठाक चल जाएगा। और आप अगर इसे ऑनलाइन परचेज़ करेंगे तो आपको टेन फिफ्टीन परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। ठीक है तो आप देख लीजिए, मैं अंदर से भी दिखा रही हूँ किस तरीके की होती है। और बिल्कुल smoothing क्रीम की जैसे होती है, जैसे लॉरेल की स्पा क्रीम आती है ना, सेम उसी तरीके की होती है, सेम टेक्सचर में होती है। और थोड़ी सी क्वांटिटी लेनी है आप जैसे हम कंडीशनर लगाते हैं ना बालों में, आपको सेम वैसे ही लगाने हैं। फिर बालों में इमल्सीफाई करना है, पाँच सात मिनट आपको बालों में रखना है, देन आपको वॉश कर देना है। एंड आप देख लीजिए इस तरीके से होती है। और एक चीज़ और मैं बोलूँगी, काफ़ी लोग हेयर स्पा कराना छोड़ देते हैं। गाइज़ अगर आप smoothing में इतना पैसा खर्चा कर रहे हैं तो आप ये समझ लीजिए कि आपको हेयर स्पा भी कराना ही कराना है, ठीक है। तो आप उसको भी बिल्कुल भी स्किप मत किया करें, आप खुद ही घर पे कर लें। और ये मैं दिखा रही हूँ, ये है सीरम, स्ट्रिक्स का सीरम है, ओनली वन थर्टी रुपीज़ का है गाइज़। एंड ये भी बहुत लंबे टाइम तक चलता है। तो आप थोड़े से पैसे खर्च करके ये तीन प्रोडक्ट तो ज़रूर ख़रीद लें अगर आपने लॉरेल की smoothing कराई है। और अगर आपने मैट्रिक्स की कराई है, किसी और कंपनी की कराई है, तो सेम चीज़ें आपको सेम कंपनी में मिल जाएंगे। तो आप उसी कंपनी के product use करना जिस भी ब्रांड के आपने smoothing या फिर कैरेटिन या फिर रिबॉन्डिंग कराई है, ठीक है। ये नहीं कि आपने लॉरेल के प्रोडक्ट ले लिए और smoothing है आपने मैट्रिक्स की कराई है, ठीक है। तो इस चीज़ का आप खास ध्यान रखना, ये तीनों चीज़ें आप ज़रूर से ख़रीद लेना, ठीक है। ये वीडियो बनाने का मेरा पर्पस यही था बिकॉज़ बहुत लोगों के कमेंट आ रहे थे कि हम क्या आ, ये शैम्पू यूज़ करना ज़रूरी है, क्या हम नॉर्मल शैम्पू यूज़ नहीं कर सकते। नहीं गाइज़, हर चीज़ के शैम्पू, हर चीज़ का, हर चीज़ के हिसाब से चीज़ें बनी हुई हैं। तो ये प्रोडक्ट बने हुए हैं स्पेशली केराटिन रिबॉन्डिंग smoothing के लिए, ठीक है। आप इस चीज़ का ध्यान रखना। तो आप देख लीजिए ये तीनों चीज़ें कुछ इस तरीके से है, आपको ईज़िली मार्केट में मिल जाएगी। आपको यही प्रोडक्ट यूज़ करने हैं अगर आपको अपने बाल की सेफ्टी चाहिए तो, ठीक है। एंड ये देख लीजिए हमारी क्लाइंट थी, इनके बालों में हमने smoothing कराई थी एंड सीरियसली काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आया था।
नहीं इनको बालों में नहीं। इनके बाल बहुत रफ थे।
ये आफ्टर थ्री डेज़ का है और जब ये तीन दिन बाद हमारे पास आई थी तो इनको, इनके बालों का टेक्सचर बिल्कुल भी वेव नहीं आया था हेयर वॉश करने के बाद में।
एक साल के लिए ये। हाँ आगे हो ऐसे हो। करो अपने हाथ से सेट करो बालों को अपने अच्छे से।
बिल्कुल जैसे हमने इनको करके भेजा था, हेयर वॉश करने के बाद भी सेम रिजल्ट था, ठीक है।
अलग अलग बालों के हिसाब से तीन हज़ार चार हज़ार।
तो इसका मतलब इनकी smoothing अच्छी हुई थी।
अब ऐसे थोड़ा सा ऐसे पीछे इधर से थोड़ा सा हल्का सा तिरछा घूम के।
तो अभी ये तीनों के तीनों प्रोडक्ट हम इन्हीं को देंगे बिकॉज़ हमने इनको समझाया था कि इनको कैसे यूज़ करना है, ठीक है।
हाँ बालों को थोड़ा सा ऐसे पीछे इस तरीके से पीछे साइड करो।
तो हम इसी तरीके से क्लाइंट को भेजते हैं, ऐसा नहीं है हमने स्मूथ नहीं की और भेज दिया।
हम्म।
हम बहुत अच्छे से समझाते हैं कि इनको किस तरीके से रखना है, कैसे केयर करनी है, कब कब इनको आ, क्या क्या करना है, है ना।
सही है। सही है खुश?
तो आप देख लीजिए सारे के सारे प्रोडक्ट्स हम इनको देंगे। तो गाइज़ आप भी इन्हीं सब चीज़ों का ध्यान रखना अगर आप ऐसा कुछ बालों में करा रहे हैं, बिकॉज़ ये केमिकल ही होता है एंड केमिकल हुए बालों को प्रोटेक्ट करना आपके हाथों में है, है ना। हमारा काम है उसको करना, बाकी बात का काम तो आप ही लोगों का होना चाहिए ना, है ना।
हम्म? कटिंग वटिंग कर दी थी कोई ज़रूरत नहीं लगी है।
तो आई होप आपको ये वीडियो में मेरे कुछ समझ आया होगा कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। एंड नहीं समझ में आया तो गाइज़ प्लीज़ मुझे कमेंट करना, हो सके मैं और अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करूँ।
ठीक बाय कर देना। अच्छा अभी तो।
ठीक है, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।